कि अलो व्रिवन एंड टोडे वी विल टॉक अबॉट थार्ड ऑफ राइज अफ नेशनलिजम इन यूरोप हमने इसके पहले के दो पार्ट को आपको एक्स्प्रेइन कर चुके हैं वह मारी प्लिलेस्ट में आपको मिल जाएगा चलिए नेक्स थार्ड पार्ट में देखते ह है चलिए और जानते हैं क्या है राइज अफ नेशनलिजम इन यूरोप है तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको यह भी पता दूँ कि हर पेज को एक्स्पेइन करते वक्त मैं आपको यह भी बताऊंगा कि इसकी एक्जाम में एक्सपेक्टेंसी कैसे रहेगी मतलब आपको बहुत जादा क्लियर हो जाएगा कि आपको क्या चीज़े पढ़नी है और क्या चीज़े सिर्फ समझनी है और इंट्रेस्ट के साथ पढ़नी है तो चलिए शूर करते है तो आज का जो जर्मनी इटली स्विट्जलाइन जो हम लोग देखते हैं अगर हम मिड एटीन सेंचरी की बात की जाए तो जर्मनी इटली और स्विट्जलाइन नामचेन स्टेट्स नहीं थे वो ऐसे जगहां थे जहां पर डिफेंट डिफेंट किंग्स और डचीज और कैंटून्स ने अपना बसेरा बना कर रख़ा था मतलब ऐसे इसे इलाके जहां पर कई कई प्रक क्रेटिक मुनार्चीज में बटा हुआ था एक अमपार की बात करते हैं जो उस समय पूरे सेंटर और इस्टन यूरोप में अपने धाग जबाय हुआ था ये खुद पैचवर्क ऑफ डिफेंड रीजन्स एंड पीपल का था देखें ये बहुत इंपोर्टेंट लाइन है और क्यूं है ऐसा ये भी मैं आपको बताऊंगा तो देखें हबस्परक अमपार को मानते थे कि ऐसी जगहां जहां पर कई प्रकार के लोग विवन प्रकार के बात बोल ही बोलने वाले लोग मतलब कि उनकी लैंग्विजज बहुत डिफेंट थी और यही नहीं जो जिग्राफ अस्ट्रिया हो गया स्टेंटन लैंड हो गया यह सब बहुत ही ज्यादा सीजन थे इसके अलावा एक बोहेमिया भी था जहां पर जर्मन स्पीकिंग लोग रहते थे वहीं अगर बात की जाए तो इटली के भी कुछ प्रोविंस में आते थे जैसे लेंबॉर्डी हो गया व आस्ट्य और हंगरी था हंगरी की बात की जाए तो हंगरी के अंदर करींफ पॉपलेशन मगयारब बोलती थी और इसके अलावा जो और भी जो लोग जो किसी जो थी वहां कि जो आसपास कि एसकी जासे एलश्टो किसी लोग होते थे जो बहुत ज़दा इनके पाइसा हो या थोड़ी ऊपर विरादरी के लोग हो तो वो लोग वहाँ पर पोलिश बोलते थे तो यह बस कुछ एक्जामपर्स दी गए है कि क्यों हपसबर्ग अमपायर को इसमें जर्मन पीपल लोग रहते थे इटली के हो गए मगयार बोलने वाले हो गए इस तरह के लोग वहाँ पर रहते थे तो इन सब के अलावा गर देखा जाए तो कुछ और भी ग्रुप्स थे जो पीजन पीपल जो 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 जिसे फार्मर साइप के हो गए और वो लोग जो देखे एंपरर्स को उसमें कई प्रकार के लोग थे जैसे बोहेमियन्स हो गए स्लोक्स हो गए और क्रोट्स हो गए रूमन्स हो गए ये सब लोग भी वहाँ पर रहते थे तो अब ये कोशन आता है कि ये सब एक हपसबर्ग अंपार के अंदर कैसे रह लेते थे इनमें की वो बात मानेंगे इसी लिए वो एक दूसर से कनेक्टेड रहते थे बलकि उनके बीच में कोई सेंस ओफ पॉलिटिकल यूनिटी नहीं थी ये बात आपको ध्यान रखनी है कि बस वो यूनिटी में नहीं रहते थे बत क्यूंकि एम्परर था उनका एक इसी लिए वो एक क्लास थी और पूरे यूरोप की बात की जाए देखिये मैं सिफ जर्मनी मैं सिफ हब्सबर अंपार मैं सिफ स्पेन मैं सिफ इंगलेंड की बात करा हूँ अगर पूरे यूरोप की बात की जाए तो जो एरस्टो किसी थी जो लैंडड एरस्टो किसी थी मतला वो लोग जो एक जिखाँ पर सेटल हो चुके हूं तो लैंडेट एडिस्टो किसी जो थी वह सबसे दर सोशली और पॉलिटिकली डॉमिनेटेट क्लास थी अगर देखा जाए तो इन लोगों में एक बहुत ही खास चीजे थी और ये पूरे यूरोप में इन में बहुत चीजे कॉमन भी थ इंगाती ये जो लोग थे इनके पास कंट्रीशेड में मतलब कि अगर गांओ दियाथ की बात की जए तो वहां पर इनके बड़े बड़े इस्टेट की जैसे बहुत बड़ा एक फार्म हाूस के बहुत बड़ा farmhouse जिसमें बहुत सारे surfs काम कर रहे हूं सर्फ मतलब की नौकर लोग काम कर रहे हूं तो उनके पास बहुत सारे east states थे और अगर cities की बात की जाए बड़े बड़े पारे पैरेस हो गया जिसे बड़े बड़े cities थे वहां पर इनके पास townhouses थे इसके अलावा यह diplomacy और high society में French बोलते थे तो अब यह question बहुत ही important question यहाँ पर उठेगा कि French ही क्यों बोलते थे और कोई language क्यों नहीं तो यह आपको comment section बताना है कि क्यों French बोलते थे वो लोग इसके अलावा यह जो families थी इनकी जो सारी families थी वो एक दूसरे से ties of marriages मतलब कि यह दूसरे में और जो majority population थी वो पीजेंटरी की ही थी तो अब यहाँ पर एक चीज और दी गई है कि to the west the bulk of the land was formed by the tenants and small owners while in eastern and center Europe the pattern of land holding was criticized by vast estate which was cultivated by subs तो यहाँ बोला गया कि west side में अगर जो western Europe की बात की जाए तो वहाँ पर bulk amount पे land का cultivation होता था और eastern और center Europe में देखा जाए तो वहाँ पर land holding जो थी वो estate मतलब कि लोगों के पास estate में lands बटी वी थी लोगों के पास बड़े-बड़े estates थे और land उसमें बटी वी थी तो अब यहाँ पर question आता है कि यह page कितना relevant है exam से तो देखे जो question major question आता है और लगबग कई बार यह question पूछा गया है internals में और external जब आप बोर्स मे जाता हूं वह यह है कि हब्सबर्ग जो है उसको different patchwork of regions and people क्यों कहा जाता है तो यह तो आपको मैंने आपको पता ही दिया कि क्यों ऐसा कहा जाता है कि बहुत लोग थे Italian German यह सब थे तो उसको आपको अच्छे से explain करना होगा 5-6 points में 5 points में minimum और 5 नमर का ही आता है लगबग और estrocacy and middle class की बात की जाए 2.1 section तो यह उतना खास नहीं है यह question उतना तो नहीं आता है लेकिन आप इसको तैयार कर सकते हैं कि 5-6 points आपको इसमें से भी मिल जाते है तो estrocacy के अलावा जो एक major social group जो यूरोप में इस समय फैल रहा था और आगे चलके revolution की भावना जिस group में स कर हुआ in the first half of the यह कह सकते हैं almost second half of the 18th century second half की starting में of the 18th century मतलब की 1750 के से लेकर 1800 के बीच में यह होता है second half of the 18th century और यहीं से इंडिस्ट्राइशन स्टार्ट हुआ लेकिन फ्रांस और जर्मनी की बात की जाए तो यह 19th century में हुआ मतलब की 1800 के बाद हुआ तो जब यह चीज स्टार्ट होने लगी इंडिस्ट्राइशन आया तो दिखे क्या होता है कि जब कुछ एक बड़ा चेंज आता है तो लोगों के habits बदल जाती हैं नए groups आने शुरू हो जाते हैं लोग नए नए activities में involved होने लगते हैं और इसी activities में involved होने के कारण जो सबसे नया group आया वो था educated working class या कह सकते है educated middle class ठीक है तो ये लोग क्या थे ये लोग ऐसे लोग थे जो लोग काम करके या कुछ अपनी ट्रेडिंग या इस परकार की काम करके industrial काम करके अपनी money earned करते थे और उससे अपना पूरा घरबार चलाते थे और कुछ लोग इसमें बहुत ही अमीर भी हो और आगे चलके जब ये भावना हुई जब इनके खुद के कामों में अरंगा डाले लगी aristocratic मुनार चीज ये सब हो गए तो इनको ये पता चला कि हमें इस मुनार चीज के खिलाफ अपने government के खिलाफ आवाज उठानी चाहिए और उन्होंने आवाज उठाई और आगे चल तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं liberal nationalism क्या है तो liberal nationalism के अगर देखा जाए तो liberal nationalism बहुत से लोगों के लिए अलग अलग तरीके के माइने रखता था अगर देखा जाए liberalism होता क्या है तो liberalism derive किया गया है Latin root word लिबर से जिसका मतलब होता है free तो जैसा कि मैंने आप को बताया कि यह different लोगों के लिए different different meaning रखता था तो देखा जाए तो जो middle class थी उसके लिए liberalism freedom for the individual and equality of all before the law तो liberalism का मतलब था कि आजादी और law की प्रती law के सामने सब को एक समान मना जाए यह liberalism middle classes के लिए था अगर politically देखा जाए तो यह emphasize करता था the concept of government by consent मतलब ऐसी government बना में सब ही क्या say हो मतलब कि सब के बात हो कि सब के द्वारा ही वो government बनाए गई है जिसे universal suffrage की बात कह सकते हैं यह था कि सब ने vote दिया और उससे government बनाए गई देखे French revolution के बात से liberalism जो था उसने end of autocracy, clerical privileges, constitution, representative government और parliament की बात की थी इन सब चीजों की बात की थी और इन सब को terms को आपको थोड़ा थोड़ा याद करना ही होगा क्योंकि यह सब terms बहुत ही important होते हैं और आगे चलके इनकी wide meaning भी आपको समझ में आगी और इसी से आपको जो main liberalism है उसके बारे में clear होगा तो पहला क्या है पहला है middle classes, दूसरा है politically की political meaning इसकी क्या थी और तीसरा है French revolution से बा की बात की गए थी तो यह सब था liberalism है तो देखिए अभी मैंने आपको बताया कि यह concept of government by consent की बात को emphasize करता था लेकिन और मैंने बोला कि universal suffrage भी कहा जा सकता है इसको लेकिन अगर देखा जाए तो यह universal suffrage सच में नहीं था क्योंकि universal suffrage का मतलब होता है सभी लोग जो 18 साल मतल सभी कंट्रीज और कह सकते हैं कि almost सभी कंट्रीज में universal suffrage का मतलब था राइट सिर्व उनको दिये जाए वोटिंग के जो प्रॉपर्टी होनेंगे वो लोग और जिनके पास प्रॉपर्टी हो और सबसे बड़ी बात वो लोग मर्द हो यानि कि मैन हो वो लोग देखिए बलकि आगे चलके नॉन प्रॉपर्टी मेंन को तो दे दिया गए जो वोमेन थी उनको बहुत दिनों तक वोटिंग राइट्स नहीं दिये गए अगर बात किये जाए तो जिकोबियन में जितने भी उनको suffrage तो दी गई लेकिन जब बाद में नेपलॉनिक कोड आ गया जैस अपने फादर्स और हजबन की अथॉर्टी के अंदर आएंगी इसके बाद जो नॉन प्रॉपर्टी मेंट थे और जो वोमेन थे उन्होंने बहुत सारे अपने अपोजिशन किया मुवमेंट्स किये अपनी एकॉल राइट्स के लिए लेकिन बहुत हद तक उन्हें किया अब चौथा पॉइंट जो है निविए वो है एकनॉमिक स्पीर देखे एकनॉमिक स्पेर में देखा जाए तो लिबरेलिज्म स्टुट फॉर्ड फ्रीडम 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 फॉप्केशन एंडड एबॉलिशन फ्रीडिट्वन नॉट सेइड इसका मतलब यही है और एक और चीज़ है कि जब मान लीजिए एक सिंपस एक्जामबर देते हैं एक ट्रक चलती है ट्रक चली डेली से लखनो आ रही है और रस्ते में उसको यूनिन गोवर्मेंट चार-पांच जगान रिस्ट्रिक्शन लगाती है पैसा लेती है तो क्या फाइदा होगा बिल्कुल नहीं तो यहां पर लिबरलिजम ये भी कहता था कि जो स्टेट इंपोज रिस्ट्रिक्शन है और इसको भी खतम किया जाए तो आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा और डियूरिंग दर नाइंटीन सेंचरी ये जो डिमांड थी एकनॉमिक स बात है कि उनको पैसा बनाने के लिए इन सब चीजों की बहुत ज़दा आवशकता थी कि फीडम अफ मार्केट सो और गुड्स इन कार्टल एजली मूव कर सके तो इसी लिए इन्होंने स्ट्रॉंग डिमांड इसकी रखी तो चलिए अब चलते हैं जर्मान स्पीकिंग री तो उन्होंने अड्मिस्टेटिव सरकल्स को इजी करने के कोशिश की थी लेकिन अच्छिव उन्होंने और भी जदा उसको कॉम्पलेक्स बना दिया था और यह दिखता है जर्मन स्पीकिंग रीजन्स में आई देखते हैं तो इससे पहले कि हम जर्मन स्पीकिंग इलाकों के बारे में जो एक्जांस में बहुत ही कम हद तक आता और यह जो कोशिशन भी रहता है वो आपका नेक्स्ट जो इंडस्ट्रिल रिविलुशन करके जो चप्टर है उससे ज्यादा रिलेवेंट का कोशिशन आता है तो सीधिय से बात है कि अगर एक चप्टर इंडस्ट्र दी जाए तो I will give liberalism to 6.6 और अगर उपर इस्टर किसी वाली बात की जाए उपर जो आपका जो middle classes था तो वो मैं आपको सिफ दो पॉइंट ही दूँगा क्योंकि वो बिल्कुल भी आता नहीं है तो चली आगे बढ़ते हैं तो अब यहाँ पर अगर हम पहुंशते हैं जर्म जर्मनी में उसमें जो जर्मनी थी नेपोलियन के बार नेपोलियन के तुरंद बादिया कह सकते हैं नेपोलियन के समय उसमें जर्मनी 39 स्टेट्स में बटी वी थी आगे भी चलके यह ऐसे थी मैं उस सब को कुले कर दूँ है पहले पढ़ते हैं शांदी से तो 39 स्टेट्स बढ़ सकती है यहीं से अब अंदाज लगा लिजे कि कितनी जदा complexity बढ़ती है एक country 39 states और सब की अलग चीजे तो अब भी बोला गया है कि 1833 में अगर आप एक मर्चंट है और आप हैंबर्ग से नियूरंबर्ग के बीच में बढ़ आए अब ये क्या है हैंबर्ग और नियू गुजरना पड़ेगा तो जब गुजरते समय हर राज में क्योंकि अलग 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 इलाके थे अलग अलग weight and measures अलग अलग currency थी अलग अलग custom barriers थे तो मर्चंट को बहुत ज़दा दिक्कत आती थी और यही जर्मनी में भी हो रहा था हर custom barrier में उसको 5% देना परता था अप ने export का 5% हो सकते हैं आप कितना ज़्यदा कर जाएगा उसके cost कितना उसको कम profit होगा उससे और यही नहीं जो weight and measures का जो अलग अलग तरीका था उसकी वज़ा से उसको और भी ज़्यदा problem आती थी क्योंकि एक state में कोई चीज अलग ही weight होता था और दूसरे state में उसका weight एकद में एक aisle का मतलब है 54.7 cm वही mains में 55.1 और नियूरंबर्ग में 65.6 फ्राइबर्ग में 55.5 cm यह सरा हैं बहुत लंबे-लंबे calculation देखने को मिले हैं देखिए इसको याद करना नहीं है बस आपको एक explanation दिया गया है कि कैसे कैसे problem आती थी और क्या था liberalism on the economic sphere अब इस problem को solve करने क इसको solve करने के लिए जो सबसे main चीज और कह सकते हैं इस page का सबसे major question जो आता है वो इसी पर आता है वो है solve variant solve variant क्या था इसके बारे में आपको बहुत बार question देखने को मिलता है और 2019 में शायद 2019 में question आया भी था तो चलिए इसको जानते हैं यह क्या है अब ही मैंने बात की कि एक merchant 1833 में उत्तर प्रदेश से केडला बढ़ रहा है यह मैंने आपको बताया था वैसे बढ़ता तो दूसरे जर्मन इस सेट में है लेकिन वो बढ़ रहा है initiative of pressure ध्यान रखेगा initiative of pressure initiative of pressure initiative of pressure यह बहुत ही important चीज़ है अगर इस line को अब लिख देंगे तो बहुत ही अच्छा को फायदा होगा इसके अलावा बाद में इसमें कई जर्मन states को भी जोडा गया था अब क्यूंकि जर्मन state की problem को solve करने के लिए था इसी लिए बाद में जर्मन states भी इसमें जोडे गये जिससे उनकी जो problem थी वो कम कर दी जाए अभी मैंने बात की कि पूरे जर्मनी में 39 states थी और कुल मिलाकर वहां पर 30 यानि कि 30 currencies चलती थी जब union आया तो इसने सभी tariff barriers यानि कि जगां जगां हर state पे जो tariff barriers लगे थे उनको हटा दिया और इसके अलावा जो 30 currencies थी उसको घटाया गया और घटा कर 2 currencies बना दी गई पूरे जर्मनी में तो ये solvearian data सबसे important चीज़े की गई बाद में जब railways आ गया तो इससे क्या हुआ कि mobility और बढ़ती चली गई और जितने भी जो problem आ रही थी tariff barriers की और जो regulations लगाए जाते थे वो पूरी तरह से खतम हो लगया और आगे चलके जर्मनी यूनिफिकेशन के पाथ पर बढ़ता चला गया और बाद में अफकॉस उसक के बार में भी हम आपको बता देगे तो यहीं पर अपर एंड करते हैं इस वीडियो को बहुत ही लंबा फिससे हो रहा हमारा वीडियो तो इसको यहीं एंड करेंगे अब relevant आपको बताए कि जॉल्वेरिन बहुत ही जदा important है आपर chapter बहुत ही important point है इसको याद कर लिजेगा I hope आपको यह अच्छा लगाओगा और एक और बात आपको यह बतानी है कि यह जो जॉल्वेरियन है इसको कभी-कभी जॉल्वरीन भी बोला जाता है क्योंकि यह जर्मन वर्ड है इसलिए इसका pronunciation थोड़ा अलग हो सकता है So I hope आपको यह अच्छा लगा हो आपको कुछ समझ में आया होगा आप अपनी preparation कर सकते हैं और इसके बाद हम new conservatism order के बारे में जानेंगे जो 18-15 के बाद से आया यूरोब में और Treaty of Vienna और इसको कैसे पढ़ते हैं क्या trick है इसको पढ़ने की याद करने की इसके बारे में झाल